फिर किसी भी शिक्षक के लिए एक बड़ा पल होता है उनका एक ऐसी जगह पे सम्मान जहाँ पहुँचने को एक बड़ा गौरव का पल माना जाता है। अभी 5 सितंबर को शिक्षक दिवस है और Janjgir से लगे हुए कुटरा के हायर सेकेंडरी स्कूल के व्याख्याता अनुराग तिवारी का सम्मान होना है शिक्षक दिवस पर। उनसे हम बात करेंगे, उन्होंने ये उपलब्धि किस तरह से हासिल की, किस तरह का पूरे स्कूल में माहौल बनाया और एक बड़ा पल है। सबसे पहले आईबीसी 24 में आपका स्वागत है और ये जो पल है उसे आप किस तरह से महसूस कर रहे हैं? एक शिक्षक के लिए यही एक पल होता है जिसके लिए वो जीवन भर काम करता है, बच्चों को पढ़ाई वो करते हैं और जिस तरह से ये पूरी यहाँ पर आपके एक सम्मान आपका होना है, तो किस तरह से इस पूरी स्थिति को आप देख रहे हैं?
यह मेरे लिए एक बहुत अभूतपूर्व क्षण है जिसकी मैंने वर्षों पहले कल्पना की थी। मैं राज्यपाल पुरस्कृत शिक्षकों को देखता था और महसूस करता था कि काश उस जगह मैं भी हूँ। मैंने अनेक राज्यपाल शिक्षकों के कार्यों का अनुकरण किया, प्रदेश स्तर पर अनुकरण किया और फिर मैंने एक रोल मॉडल बनाया अपने विद्यालय के लिए कि क्यों ना हमारे ग्रामीण स्तर के बच्चे उस स्तर पे अपनी जो छाप है वो छोड़ पाने में सफल हों। चूँकि मैं भी महाविद्यालय स्तर पर स्वर्ण पदकधारी विद्यार्थी रहा हूँ, इसलिए मेरी ये सोच थी कि मेरे बच्चे जो है उस स्तर पर अपनी पहचान छोड़ने में सफल हो पाएँ। इसलिए मैंने प्रयास जो है धीरे धीरे किया। प्रयास यह किया कि बच्चों को हर विषयों में सरल रूप में बताने का प्रयास किया और अपने विषय के साथ अन्य विषयों पर भी उनको आगे बढ़ाने के, के लिए प्रयास किया।
स्कूल में जो शुरुआती तौर पे क्या हालात थे, क्योंकि सरकारी स्कूल है, वहाँ जो स्थिति थी उसे कैसे सुधारा और किस तरह से वहाँ पे जो माहौल है उसे आप लोगों ने बेहतर बनाया?
हमने वहाँ के स्तर को सुधारने के लिए बहुत प्रयास किया और यह एक सामूहिक प्रयास था। 2009 में जब गया तो मेरे सामने केवल चवालीस बच्चे थे कक्षा नौवीं में और उन चवालीस बच्चों के साथ हमने अपनी कार्य योजना शुरू की। प्रारंभिक दौर में हमने ग्रामवासियों का सहयोग लिया। वहाँ के मालगुजार पंडित राम सरकार पांडे जी के सुपुत्र राजेश पांडे और राघवेंद्र पांडे जी का सहयोग हमको विशेष रूप से मिला। ग्राम के जितने भी सरपंच थे उस समय के खरे जी से लेकर अभी तक छतराम कश्यप जी तक, उन सभी ने सहयोग दिया। इसके साथ पालकों ने भी सहयोग दिया। लगभग जो भी सुधार हम करना चाहते थे उस उन्होंने कभी भी आक्षेप नहीं किया, सीधा बोले कि हमारा स्तर सुधरना चाहिए। मेरे जाने के समय ही वहाँ दो निजी विद्यालय थे। वो निजी विद्यालय भी हमारी पढ़ाई और हमारे बच्चों का स्तर को देखते हुए लगभग बंद होने के कगार पर पहुँच गए हैं।
और हमने जो है बच्चों में मनोवैज्ञानिक सोच के तहत विद्यालय का विकास किया। जैसा कि हम आम विद्यालयों को देखते हैं कि एक छाप है शासकीय विद्यालयों की कि ये केवल मध्याह्न भोजन खाते हैं, पढ़ाई लिखाई नहीं होती। उस छाप को हमने दूर करने के लिए अपना एक अलग मॉडल विकसित किया। मॉडल ये विकसित किया कि बच्चों की वेशभूषा में परिवर्तन किया जाए, बच्चों के ड्रेस में परिवर्तन किया जाए, बच्चों को स्मार्ट बनाया जाए, बाहर देखने वाले लोग अनायास ही उसकी ओर आकर्षित हों और जब बच्चे की ओर आकर्षित होंगे, बच्चा मनोवैज्ञानिक रूप से ये सोचने लगेगा, हाँ मैं एक ऐसे स्कूल में पढ़ रहा हूँ जिस स्कूल में हर कोई अच्छे हैं और वहाँ का वातावरण, एटमॉस्फेयर अच्छा है। इसका एक बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा, पालक और बच्चों के मन में ये बात बैठ गई कि नहीं, हमारा विद्यालय भी दूसरे विद्यालयों से बहुत आगे है और हमारे शिक्षक भी हमारे बारे में बहुत सोचते हैं। इसके अलावा जैसे कि हम निजी विद्यालयों में देखते हैं कि वहाँ जो है निजी विद्यालयों में पालक भी उतने एग्रेसिव रहते हैं, गांव के लोग भी उतने एग्रेसिव रहते हैं। हमारे कुटरा में भी हमने देखने को मिला कि हमारे जो राघवेंद्र पांडे जी हैं, राजेश पांडे जी हैं और जितने भी प्रबुद्ध लोग हैं, इन सभी लोगों ने एक समवेत स्वर में हमारा साथ दिया। जब भी कोई कमी हमको महसूस होती कि वो एक साथ खड़े होते। यहाँ तक कि मुझे याद है कि विद्यालय का जब भवन बन रहा था तो राजेश पांडे जी, राघवेंद्र पांडे जी स्वयं खड़े थे और खड़े होकर उन्होंने चार दीवारी बनवाई और ग्राम के प्रत्येक लोग खड़े थे। जैसे जैसे हम परिवर्तन करते गए, बच्चों के मन में एक सकारात्मक ऊर्जा का उदय होना शुरू हो गया और बच्चे जो है धीरे धीरे उनकी जो सोच थी शासकीय विद्यालयों के बारे में बढ़ती गई। आपको आश्चर्य होगा कि हमारे जो, हमारा जो विद्यालय है वह मुख्य रूप से तीन विद्यालयों के बच्चों को ही लेता है, ऐसा नियम है शासकीय। लेकिन अभी के रूप में दस गांवों के बच्चे हमारे विद्यालयों में पढ़ते हैं। यहाँ तक कि ऐसे ऐसे गांव जहां ऑलरेडी स्कूल है, शासकीय स्कूल, वहाँ के बच्चे भी हमारे विद्यालय में पढ़ने को इच्छुक रहते हैं। तो इन सबको मैं सोचता हूँ तो लगता है मुझे कि हमने कुछ ना कुछ तो मेहनत किया है। इसका परिणाम हमको उन पालकों के मुंह से सुनने को मिलता है, नहीं हमको तो यही पढ़ाना है, चूँकि ये विद्यालय का रेपुटेशन अलग है और इसकी एक बानगी हमको देखने को मिलती है परिणाम में। जब सोचिए कि नौवीं में जो बच्चे हमारे पास आते हैं, वो बच्चे, कई बच्चे तो ऐसे होते हैं जिनको नाम तक लिखना नहीं आता, तो प्रारंभिक स्तर से हम शुरुआत करते हैं। और चूँकि मैं हिंदी का शिक्षक हूँ और मुझे अच्छी तरह पता है कि बच्चा कहाँ कमजोरी करता है, कहाँ पे उसकी कमी होती है, कैसे वो बोर्ड में परफॉर्मेंस नहीं दे पाता, तो इन सब को सोचते हुए हम एक तैयारी करते हैं बच्चों का प्रारंभिक स्तर पे। और मैं ही नहीं, मेरे यहाँ जितने भी शिक्षक हैं और प्राचार्य महोदय हैं, उन सबका सहयोग समवेत रूप से रहता है और उन सभी के कारण हमको एक अच्छा परिणाम देखने को मिला है विद्यालय में।
आपने इस स्कूल को मॉडल बना दिया है। सरकारी स्कूल में स्वाभाविक तौर पर कई बार ऐसे देखने को नहीं मिलता है, लेकिन जब आप स्कूल में आपकी पदस्थापना हुई, उस दौर में जो दसवीं और बारहवीं का परसेंटेज क्या था और आज कितना बदलाव आया है और छात्र छात्राओं की जो प्रतिभा है उसमें कितना बेहतर तरीके से आप लोग निखारने में सफल रहे हैं?
आ, मैं जब 2009 में कुटरा में गया तो उस समय कुटरा हाई स्कूल था और 2009 में पहला ऐसा गांव है जहां सभी लोगों ने एक साथ मिलकर एक साथ मिलकर संघर्ष करने के लिए 2017 में हम विधानसभा गए और इन सबको लेते हुए, गांव के लोगों को लेते हुए, सभी सरपंच लोगों को लेते हुए, महिला पंचों को लेते हुए, इसमें पांडे परिवार जी का बहुत बड़ा सहयोग हमको मिला और हम बहुत सारे लोग एक साथ हम लोग गए विधानसभा। वहाँ मुख्यमंत्री जी के समक्ष हमने बात रखी और जब इतने सारे लोगों को देख के माननीय मुख्यमंत्री रमन सिंह जी थे उस समय, उन्होंने जब देखा कि गांव के लोग उत्सुक हैं इस विद्यालय खोलने के लिए, तो उन्होंने ये देख के वे आश्चर्यचकित रहे कि पहला ऐसा गांव है जहां के जनप्रतिनिधियों के साथ बच्चे भी आए हैं, विद्यालय के शिक्षक भी आए हैं, विद्यालय के जितने गणमान्य नागरिक हैं वो भी आए हैं। तो उन्होंने तत्काल, उस समय अम्बेश जांगड़े जी थे, तो उन्होंने तत्काल कहा कि और कहीं स्कूल खुले ना चाहे मत खुले, इस गांव में अवश्य खुलना चाहिए। और हुआ भी यही कि जैसे ही हम घर आए, विद्यालय में आए, तो दूसरे तीसरे दिन हमको आदेश मिल गया। और 2009 से परीक्षा परिणाम पहले तो 2009, 10, 11 में कुछ कम था, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जब धीरे धीरे हमने कार्य योजना शुरू की, विद्यालय का अपना प्रतीक चिन्ह बनाया, बाहर से बड़े बड़े अधिकारियों को, बड़े बड़े मोटिवेटरों को हमने विद्यालय में आमंत्रित किया और वे जब बच्चों को बताते थे कि आप पढ़ाई केवल डिग्री के लिए मत करो, आपको पढ़ाई कुछ बनने के लिए करना है। जब ये बात उनके बीच जाने लगी तो बच्चे जो है स्वस्फूर्त ढंग से काम करने लगे। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा यहाँ, हमारे विद्यालय के परीक्षा परिणाम को सुधारने का सबसे बड़ा कारण हमारे प्राचार्य महोदय भी रहे हैं, श्री एल आर साहू, उनका भी योगदान बहुत ज़्यादा रहा है। उसके बाद अभी जो वर्तमान प्राचार्य हैं श्रीवास्तव सर जी, उनका एक सबसे बड़ा योगदान ये रहा है कि उन्होंने पीरियड जो हम पढ़ाते हैं उस पीरियड को 50 मिनट का कर दिया। इससे पहले हम 35 मिनट का पीरियड पढ़ाते थे, तो जब 50 मिनट उन्होंने किया तो हमको अधिक समय मिला बच्चों के सामने गुजारने का। और जब बच्चों के साथ हम अधिक समय रहने लगे तो बच्चों की कमियों को हम एक एक करके आकलन करते गए और उनमें धीरे धीरे सुधार करते गए। यही कारण रहा कि हमारे विद्यालय का प्रतिशत जो पहले 2009 में 40-45 प्रतिशत रहा करता था, आज वह पचासी, पंचानवे और शत प्रतिशत तक पहुंच गया है।
अभी आगे का किस तरह से टारगेट आप लोगों का हो सकता है, क्योंकि ये स्कूल ने कहीं न कहीं एक एक ऐसी मिसाल पेश की है आप लोगों ने, जिस तरह से वहाँ पे माहौल बनाया। अब क्या लक्ष्य है उस स्कूल के सुधार में, बच्चों को आगे बढ़ाने में?
अब हम लोग का एक ही लक्ष्य है सर कि जैसे कि हमने बारहवीं के लिए अपना लक्ष्य चुना था कि बारहवीं में यहाँ के बच्चे दसवीं के बाद पढ़ाई छोड़ देते हैं, बारहवीं के बाद हमको रोजगार मूलक शिक्षा की ओर ध्यान देना है। और इसके लिए हमने ये किया है कि जैसे कई बच्चे जो बारहवीं के बाद नहीं पढ़ पाते या उनके माता पिता नहीं जाने देते या कॉलेज वो अध्यापन नहीं कर पाते, तो उनके लिए हम जो है आ, सोच रहे हैं कि विद्यालय में एक कॉर्नर विकसित करें। और जो सुंदरलाल शर्मा है, सी वी रमन विश्वविद्यालय है, जहां वे अपनी पढ़ाई घर में रहते हुए कर सके, इसकी हम हम सोच रहे हैं। इसके अलावा हम जो है एक शनिवार को सेमिनार का आयोजन करना करना शुरू कर रहे हैं अपने विद्यालय में, जिसमें जो भूतपूर्व सैनिक हैं उनको हम आमंत्रित कर रहे हैं। चूँकि गांव के बच्चे अक्सर सेना में जाने के लिए इच्छुक रहते हैं, परंतु एनसीसी के न होने से उनको मार्गदर्शन नहीं मिल पाता। तो हमारे पास तो एनसीसी नहीं है। Janjgir जिले में केवल तीन या चार स्कूल है जहां एनसीसी है, और बच्चों का सबसे ज़्यादा रुझान सेना और पुलिस में जाने का रहता है। तो इसलिए हम भूतपूर्व सैनिकों की सहायता ले रहे हैं। हमारा लक्ष्य है कि हम उनको रोजगार दें और रोजगार के लायक बनाएं। उन वे मजदूर बनने के लिए ना पढ़ें, वे कुछ बनने के लिए पढ़ें। जब वे कुछ बनने के लिए पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से उनमें सकारात्मक बदलाव आएगा और विद्यालय के स्तर भी ऊंचा होगा और पढ़ाई से वे कुछ बन सकते हैं। जब ये सोच हम उनमें डालने के लिए जा, जागृत करेंगे उनको, तो निश्चित रूप से वे आगे बढ़ेंगे।
अभी एक सपना आपका पूरा होने जा रहा है, तो पाँच सितंबर का बस वक्त आने वाला है। आ, ये एक बड़ा सम्मान है। आ, आप दूसरे शिक्षकों को किस तरह का संदेश देना चाहेंगे, या जो आपके छात्र छात्रा हैं उन्हें किस तरह से आप संदेश देना चाहेंगे ताकि दूसरे लोग भी आपसे प्रेरित इस होकर के आगे बढ़ सकें?
मैं तो ये संदेश देना चाहूँगा कि शासन द्वारा जो समय निर्धारित किया गया है उस समय में हम विद्यालय पहुँचें और हर दिन एक नई ऊर्जा के साथ विद्यालय में जाएं। और सबसे ज़्यादा टारगेट हमको रखना है कमज़ोर बच्चों पर, क्योंकि होशियार बच्चे तो जो भी हम सिखाते हैं उसको सीख लेते हैं। कमज़ोर बच्चों पर यदि हम ध्यान देंगे, उनकी हर बातों पर गौर करेंगे, उनको प्रेम पूर्वक समझाएंगे, उनके पालकों से संपर्क रखेंगे, गांव वालों से सहयोग लेंगे, तो जब हम इतना करेंगे तो वो बच्चा भी कहीं ना कहीं जागृत होगा, आगे बढ़ेगा और लक्ष्य प्राप्ति के लिए सजग होकर के अपना प्रतिशत शत प्रतिशत लाने का प्रयास करेगा।
ये थे हमारे साथ व्याख्याता अनुराग तिवारी जी। जिन लोगों ने मिल कर के कुटरा के हायर सेकेंडरी स्कूल को एक सामूहिक सहभागिता से एक ऐसा मॉडल स्कूल बना दिया है जो अन्य सरकारी स्कूलों के लिए मिसाल है। यही वजह है कि आगामी पाँच सितंबर का उनका सम्मान राज्यपाल के हाथों होगा और ये काफ़ी बड़ा पल है, गौरव का पल है। ज़िले के लिए भी एक गौरव की बात है। हमारी भी शुभकामना है कि वो और आगे शिक्षा क्षेत्र में बेहतर काम करें और छात्र छात्राओं के जो शिक्षा का विकास है उस उस दिशा में भी वो बेहतर काम करें। RajKumar Sahu, I B C twenty four, Janjgir.